हलो नमस्कार दोस्तों नया सीके चनल में आपका स्वागत है और मैं आपका दोस्त देव पाव एगल दोस्तों आज हम वीडियो में सीखने वाले हैं कि ओला पर रियक्टिवेट अकाउंट को कैसे किया जाता है अगर आपका भी अकाउंट डियक्टिवेट हो रखा है और हमेने टीटेल में समझा रहां किया हैं अगर आप लोगों को ये सब इस सीखने चेनल में जाकर ये सब सीखते हैं और apan को सबस्क्राइब जरूर करना है यहां से हम से open करेंगे उसके बाद यहाँ पर दिखिए three dots यहाँ पर नजर आ रहे होंगे आपको यहाँ पर आपको click करना है उसके बाद यहाँ पर हमें payment का option मिलेगा तो यहाँ पर हमें जाना है यहाँ पर हमें wallet को एक option नजर आता है तो यहाँ पर हमें से click करेंगे उसके बाद नेश्ट बेज आपका कुछ इस तरह की से खुलेगा जहां निख़ा होगा रीक्टिवेट आपको यहां पर कलिक करना यहां पर हम से क्लिक कर देते हैं यहां पर क्लिक करते ही आपके रजिस्टेट नमबर पर एक OTP आपको रेसीव होगा तो यहाँ पर हमें OTP मिल चुका है, यहाँ पर हम इसे fill कर देते हैं उसके बाद इसे continue पर click करते हैं अब यहाँ पर यह ID proof में pen card और pen card का नीचे number मांग रहा है तो हम यहाँ पर pen card का number fill कर देते हैं fill करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे option मिलता है अक्टिवेट का तो आपको यहाँ क्लिक करना है और यह देखिए congratulations your Ola money wallet is now unlocked तो आपका account reactivate हो गया है यहाँ पर आप देख सकते हैं तो इस तरीके से आप अपने account को reactivate कर सकते हैं money को add कैसे किया जाता है यह मैं आने वाली weडियो मैं आपको बताओँगा add money करके आपको समझाओंगा कि कैसे हम पैसे अपने wallet में कैसे अट कर सकते हैं इसके उपर भी मैं आने वाली video में आपको और अच्छे से बताँगा add money जो आपकी account wallet में है उसको हम कैसे account में transfer एसी वीडियो ट्रिक लेकर आता रहता हूं जो कि आपके लिए काफी हल्फुल होती है थैंक यू फॉर वाचिंग इस वीडियो